आ, हेलो नमस्कार, मेरा नाम प्रदीप है। आ, आप सबको हमारा जो NURSING CARE AND EDUCATION YouTube channel में स्वागत है। आज हम आप सबको एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। ये जो देख पा रहे हैं इंटरफेस वेबसाइट का, <clears throat> इसमें आप सबका ऑल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो ऑलरेडी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी सेंट्रल लेवल में AIIMS, D S S B, JIPMER level में जो एक क्वेश्चन आया है उसका लिस्ट हम आ, इस लिंक उसका दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप जाके भी पढ़ाई कर सकते हैं। और आज हम एक क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं, वो टॉपिक है AIIMS JODHPUR AND RISHIKESH। वो थोड़ा बड़ा है, उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो पहला पार्ट डिस्कस करेंगे, करने से पहले आप सबको मैं एक बात बताना चाहता हूँ। आप मन, आप सबका मन में एक डाउट होगा कि आप सब तो इस वेबसाइट में दे दे रहे हैं, फिर भी वीडियो बनाने के क्या मतलब है। क्योंकि आप मुझे यकीन कीजिए, क्योंकि कभी-कभी हमें पढ़ाई से डर लगती है। अगर डर लगेगा तो ये जो वीडियो आप देखोगे तो आई एम श्योर आपको ये हेल्प करेगा। आप इसमें इस वीडियो देखने के दौरान आपको माइंड में कुछ ना क्वेश्चन, कुछ ना कुछ क्वेश्चन सेव होगा तो ज़रूर, और आपको हेल्प भी करेगा आगे जाके ये यूट्यूब चैनल, क्योंकि इसमें वीडियो बनाने के साथ साथ तो दोनों क्लास करने के साथ साथ आपको हम फ्री वेबसाइट की लिंक भी दे रहे हैं, वहाँ जाके भी आप पढ़ाई कर सकते हैं। उसके साथ साथ ये जो क्लास हम एक साथ मिलकर डिस्कस करेंगे, <clears throat> इसको देखने के टाइम आपको बहुत हेल्प करेगा, क्वेश्चन भी बहुत याद रहेगा। तो चलो आज हम एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, वो क्वेश्चन है AIIMS JODHPUR AND RISHIKESH की। ठीक है, थोड़ा वेट कीजिए, वो हाँ आ गया। आम, हाँ, थोड़ा हम जूम कर ही लेते क्वेश्चन को। पहला वो जो क्वेश्चन था, आ, kit supplied at sub centre is called what? Is called kit B. Okay, sub centre में जो किट सप्लाई होता है उसको नाम क्या है? Kit B. Next, in polio vaccine vial inner square of VVM is lighter than outer circle. वो बोल रहा है कि पोलियो वैक्सीन जो वायल है उसका वीवीएम, वीवीएम जो वैक्सीन वायल मॉनिटरिंग में इनर स्क्वायर थोड़ा सा lighter than outer circle, outer circle से थोड़ा सा लाइटर है। उसका मतलब क्या है? उसका मतलब use the vaccine. Okay, use the vaccine. Next, एक patient in emergency department has an endotracheal tube in place and is on the ventilator. Uh, <clears throat> his relatives His relatives comes running to you telling you that the patient has pulled the tube out of his mouth. Then what would be the next step? वो बोल रहा है कि एक पेशेंट इमरजेंसी डिपार्टमेंट में आया है और उसका एंडोट्रैकियल इंट्यूबेशन भी हुआ है और वेंटिलेटर में पेशेंट है, सडनली उसका रिलेटिव आके बोल रहा है कि पेशेंट वो एंडोट्रैकियल ट्यूब रिमूव कर दिया, तो उस टाइम आपका एक्शन क्या होगा, व्हाट इज़ योर एक्शन? तो उस टाइम हमारा एक्शन क्या होगा, pull the tube out completely, bag and mask the patient and assess the spontaneous breathing. तो उस टाइम हमारा एक्शन क्या होगा कि जो ट्यूब, अ, को हम कम्प्लीटली रिमूव कर देंगे, उसके साथ साथ बैग मास्क से वेंटिलेशन देंगे, रिसोसिटेट करेंगे एंड स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग एफर्ट को आसेस करेंगे कि वो खुद सांस ले पा रहा है कि नहीं। ओके, तो ये था तीन number question. Next question, while administering of ear drop infant the nurse should pull the pin up ear dash. एक इन्फेंट पेशेंट्स की ईयर ड्रॉप इंस्टॉलेशन हो रहा है तो इन्फेंट केसेस में, अ, पीना को कैसे हम पुल करेंगे, downward and backward. Okay, downward and backward. Next, during blood transfusion the most important nursing responsibility is dash. Okay, patients का मरीज का ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो रहा है तो उस टाइम हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगा, run the blood at slow rate and for first few minutes of transfusion. Okay, transfusion करने का कुछ समय के बाद, मतलब <clears throat> कुछ समय के लिए हम उसका रोन जो रेट का थोड़ा स्लो करेंगे, स्लो रेट में चलाएँगे, क्योंकि, अ, अगर हम स्पीड से चलाएँगे तो हाइपरसेंसिटिव रिएक्शन होने का चांसेस है और ब-, और ब्लड रिएक्शन होगा तो, तो हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। Okay, next, temperature exposure indicator of the vaccine is dash V V M. Okay, temperature exposure indicator of vaccine is V V M, vaccine vial monitor, जिससे पता चलता है कि, कि हम्म, वैक्सीन का जो जितना नॉर्मल सेंटीग्रेड टेम्परेचर में स्टोर किया जाता है उसका एक्सपोजर कितना टेम्परेचर एक्सपोजर हुआ है वो उससे हम पता चलता है। Next, site for subcutaneous injection is scapula, abdomen and anterior thigh. Next, एक patient is antipsychotic medication developing rolling of eye open, this is the indicative of dash. वो बोल रहा है कि एक पेशेंट एंटीसाइकोटिक मेडिसिन मेडिकेशन ले रहा है, सडनली उसका जो आई, आई अपवर्ड रोलिंग कर रहा है, तो ये इंडिकेशंस का मतलब क्या है, उसका मतलब है extra pyramidal symptoms, extra pyramidal symptom. Okay, the term use to describe the discharge from the uterus during puerperium and has an alkaline reaction. Okay, वो बोल रहा है कि प्यूरिपेरियम के टाइम में जो यूटरस में कुछ डिस्चार्ज हो रहा है, वो बेसिकली किस, अ, क्यों सिक्रेशन हो रहा है बट डिस्चार्ज हो रहा है, ये बेसिकली एमनियोटिक सिक्रेशन है, it is amniotic secretion. Okay, normal rate of cervical dilation in active phase of the first stage of labour in primigravida. वो बोल रहा है कि प्राइमी ग्रेविडा में जो फास्टेस्ट लेबर, प्राइमी ग्रेविडा का फास्टेस्ट लेबर में जो एक्टिव फेज में सर्विकल डायलेशन का रेट कितना होता है, one cm per hour. Okay, one cm per hour. <clears throat> ये वा-, इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बनाएँगे कि, अ, basically labour stages of labour का ड्यूरेशन कि-, कितना होता है और उस टाइम में सर्विकल डायलेशन का रेट कितना होता है, इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बनाएँगे। आप हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए, आगे जाके इस चैनल आपको बहुत हेल्प करेगा सीरियसली।
Next, false sensory perception not associated with real external stimuli is called dash. आ, वो बोल रहा है कि आ, एक परसेप्शन है जो false sensory perception that does not associate with the real external stimuli, वो उसको फॉल्स परसेप्शन हो रहा है पर actually the present is that object is not present. Okay, real external stimuli is not present. Okay, without real external stimuli. तो दिस टाइप ऑफ कंडीशन को क्या बोलते हैं, साइकेट्रिक कंडीशन को क्या बोलते हैं, hallucination. Okay, next, dash should be added to normal saline which is connected to arterial line measuring invasive blood pressure. <clears throat> वो बोल रहा है कि क्या कि एक एबीपी लाइन है, आर्टेरियल ब्लड प्रेशर मेजरिंग हो रहा है, तो जो, जो जिस लाइन में सलाइन कनेक्ट हुआ है उस लाइन में हम क्या ऐड करेंगे, हम हेपारिन ऐड करेंगे। क्यों ऐड करेंगे? To prevent blood coagulation, blood clot ना करने के लिए वो प्रेशर जो नॉर्मल सलाइन जा रहा है वहाँ ब्लड आके क्लॉट करने का चांसेस है, तो हमें हेपारिन देना है। Next, each community development block should have dash. Okay, वो बोल रहा है कि एक कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक में हम्म, क्या होता है, एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर रहता है, वन सी एस सी रहता है। Okay, while assessing patient cranial nerve, the nurse ask the patient to raise eyebrow, smile and show the teeth to assess dash nerve. <clears throat> वो बोल रहा है कि एक पेशेंट्स का क्रानियल नर्व असेसमेंट हो रहा है, नर्स उसको आई बॉल को राइज करने के बोल रहा है और स्माइल करने के लिए बोल रहा है एंड टीथ को शो करने के बोल रहा है। तो इसमें किस नर्व का पता चलता है कि हाँ वेल फंक्शन कर रहा है, इसमें फेशियल नर्व को पता चलता है कि वो कैसा काम कर रहा है। Next, an woman is using diaphragm for contraception should be instructed to leave it in a place for at least dash time after intercourse. हाँ, अ, एक वोमेन है कंट्रासेप्शन के लिए डायफ्राम यूज कर रहा है, तो ये वो कितना समय इंटरकोर्स के बाद रखेगा ताकि वो इफेक्टिव तरह काम कर सकता है, at least six hour. Okay, diaphragm होगा तो सिक्स आवर रखना ही पड़ेगा। Next, during dressing change inspection of wound reveals dash appear to be reddish pinkish tissue in the wound. This not interpret as a granulation of tissue. Okay, एक पेशेंट का ड्रेसिंग चेंज हो रहा है एंड वुंड को इंस्पेक्शन करना है, तो इंस्पेक्शन किया जा रहा है, उसका वुंड कैसा दिख रहा है, रेडिश पिंक टिश्यू आ रहा है। ओके, रेडिश पिंकिश आ रहा है, तो उसका मतलब क्या है, ग्रानुलेशन हुआ है, ग्रानुलेशन ऑफ टिश्यू हुआ है। ओके, एक पेशेंट का ड्रेसिंग चेंज हो रहा है और जब उस वुंड्स को हम इंस्पेक्शन किया, देखा, यानी जब रिवील किया तो उसका जो रेडिश पिंक टिश्यू अफेयर हो रहा है, उसका मतलब ग्रानुलेशन ऑफ टिश्यू हुआ है। ओके, नेक्स्ट, एक 40 years old unconscious patient is brought to casualty and followed road traffic crash. His blood pressure is 80 by 60. Then what will do the first?
एक चालीस साल की अनकॉन्शियस पेशेंट्स कैजुअल्टी आया है और उसका बीपी एटी बाई सिक्सटी है, तो उस टाइम हमारा रोल क्या है, प्रोटेक्ट द एयरवे, एयरवे को प्रोटेक्शन करना है, एयरवे प्रोटेक्शन करना है। Okay, dash is considered fifth vitals in emergency department. अगर बात करें इमरजेंसी डिपार्टमेंट की तो उस टाइम में फिफ्थ वाइटल्स क्या है, pupillary reaction to the light. Okay, pupillary reaction to the light. Next, neural tube defect can be prevented by dash maternal folic acid supplement. Okay, maternal folate supplement करेगा तो, तो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट नहीं होगा। ओके, प्रेगनेंसी पीरियड में folic acid supplement prevent neural tube defect. Okay, एक patient have difficult in smelling, nurse assess for dash nerve. Okay, <clears throat> एक पेशेंट्स का स्मेलिंग में प्रॉब्लम आ रहा है, उसका मतलब क्या, कौन सा नर्व में प्रॉब्लम हो सकता है, फर्स्ट क्रैनियल नर्व में, ऑल्फैक्टरी। ओके, फर्स्ट क्रैनियल नर्व में प्रॉब्लम होने का चांसेस है। Next, nurses care in child with exstrophy bladder. Okay, एक पेशेंट का एक्सट्रोपी सॉरी एक चाइल्ड का एक्सट्रोपी ऑफ ब्लैडर हुआ है तो उस टाइम में हमारा रोल क्या होगा, cover with clean plastic wrap. Okay, cover with clean plastic wrap.
ଯାଉଛୁ।
हम्म।
ଚାବି ଦେଇକି।
तो उसका आंसर होगा cover with clean plastic wrap. तो एक्सट्रोपी ब्लैडर को, ब्लैडर को जो बाहर आ गया उसको हम एक क्लीन प्लास्टिक रैप से कवर करेंगे। Next, in this third stage, sorry in this stage there is the formation of blister. Pressure sore की अगर बात करते हैं तो कौन सा स्टेज में ब्लिस्टर दिखाई देता है, स्टेज टू में। Okay, common position in child with tetralogy of Fallot's. एक पेश-, एक चाइल्ड को टेट्रालॉजी ऑफ फैलट हुआ है तो उसका कॉमन पोजीशन क्या दिया जाएगा, squatting position, squatting position. Okay, next, common site for used I M injection infant. अगर इन्फेंट की बात करते हैं तो उसका I am injection देने के लिए साइट कौन सा, यानी प्रीफरेबल साइट होगा, vastus lateralis. Okay, the angle use for I am injection is 90 degree, ये सबको पता है। Next, doctor order 0.35 M G, available drugs is 0.25 M G per M L, then amount of drug is given. उसका एक फॉर्मूला है, क्या है, उसका जितना ड्रग दिया जाएगा <clears throat> उसका फॉर्मूला है क्या, रिक्वायर्ड डोज, जो अमाउंट ऑफ ड्रग मतलब रिक्वायर्ड डोज, रिक्वायर्ड डोज का फॉर्मूला है जितना ड्रग्स हाँ, एडवाइस है, जितना ड्रग्स एडवाइस है, एडवाइस है by available dose into number of quantity. ये फॉर्मूला आप अप्लाई कीजिए, उसका अप्लाई करने के बाद 1.4 एम एल आ ही जाएगा। ओके, ओके, यहाँ जो अगर बात करें तो doctor order 0.35 M G by available dose 0.25 M D into 1 M L. Okay, तो ये, ये उसका फॉर्मूला आ ही जाएगा। Next, normal P, normal P H of the range, P L range, sorry P H range of the blood is 7.35 to 45. 0.45 percent normal saline is a day saline, okay, hypotonic saline. <clears throat> Next, first day of menstrual cycle is 14 August and, and, uh, the EDD according to Naegele's is dash. Okay, इसका भी एक फॉर्मूला है, ईडीडी कैलकुलेशन की फॉर्मूला है कि, है कि क्या nine months plus seven days, वो नाइन मंथ्स कहाँ से कैलकुलेट किया जाएगा, हमारा last L M P last menstrual period से हम्म, ये nine month seven days add किया जाएगा। उसके बाद उसका जो first day menstrual period fourteen August, तो वहाँ से ही nine month seven days calculate करने से वो इक्कीस में आ जाएगा। In unconscious child comes with dehydration, the nurse do first days start IV infusion of RL, start IV infusion of RL. एक पेशेंट अनकॉन्शियस चाइल्ड आया है, उसका डिहाइड्रेशन हुआ है, तो उस टाइम हमारा रोल क्या होगा, IV infusion of RL. Okay, will assess dash lab value in renal failure patients. एक रेनल फेलियर पेशेंट्स का कौन सा लैब वैल्यू मेजर करना है व टेस्ट करना, असेस करना जरूरी है, सीरम क्रिएटिनिन है। एक client receiving IV fluid and develop tenderness, erythema and pain at site. <clears throat> Okay, this the nurse suspect dash. Okay, patients को आईवी फ्लूइड चल रहा है, उसका आईवी साइट में पेन हो रहा है, टेंडरनेस हो रहा है एंड एरिथीमा हो गया है, तो उसका सब मतलब क्या है, फ्लेबाइटिस हुआ है, इन्फ्लामेशन वेन हुआ है। Next, and a patient receiving continuous salbutamol nebulization therapy, salbutamol nebulization therapy ले रहा है, नर्स असेस फॉर डेस, तो उसका मतलब सीरम पोटाशियम का असेस करेगा। Okay, next you will use the dash solution for spillage of the blood on the floor. अगर फ्लोर में ब्लड गिर गया तो उसको क्लीन करने के लिए uh, कौन सा सोल्यूशन यूज किया, क्लोरीन मिक्स सोल्यूशन यूज किया जाएगा। Cation present most in plasma is dash. Okay, plasma में कौन सा कैटन ज़्यादा रहता है, sodium. Okay, in chest tube drainage system there is fluctuation water seal chamber with respiratory efforts. Nurse find it is dash, fluctuation हो रहा है, it is normal process. Next, there is no oscillations in the chest tube drainage system inserted in pneumo inserted for pneumothorax. The nurse um, understand this for okay, एक न्यूमोथोरैक्स पेशेंट के लिए चेस्ट ट्यूब ड्रेनेज दिया गया है, लेकिन ऑसिलेशन नहीं हो रहा है, उसका मतलब ट्यूब ब्लॉक हुआ है। ओके, एक patient receive high oxygen by dash mask with reservoir bag. Okay, mask with reservoir bag में पेशेंट ज़्यादा ऑक्सीजन मिलता है उसको। Okay, pepsinogen is secreted by dash chief cell. Okay, normal bone cell is called osteocyte. Normal bone cell is called osteocyte. A patient is admitted in ward with prior MI attack and he complains for chest pain. Okay, MI attack होकर आया है तो उस चेस्ट कंप्लेन की कंप्लेन कर रहा है, उसका फास्ट एक्शन क्या होगा, provide nitroglycerin. Okay, a nurse will keep in isolation a patient with bacterial meningitis for dash time. Okay, patient को बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस हुआ है तो आइसोलेशन कब दिया जाएगा, first twenty four hour after the initiation antibiotic start करने का ट्वेंटी फोर आवर के अंदर उसको आइसोलेशन शिफ्ट किया जाएगा। A patient complain visual disturbance, nurse will know It is the side effect of dest ethambutol. Okay, ethambutol के ड्रग साइड इफेक्ट की वजह से विजुअल डिस्टर्ब होने के चांसेस है। And precaution use when caring a rubella patient. एक रूबेला पेशेंट को केयरिंग करने के टाइम में आ, कौन सा प्रिकॉशन फॉलो करना है? ड्रॉपलेट प्रिकॉशन। ओके, एक women care with complaint recurring uterine bleeding, the nurse will which action involve. Okay, एक पेशेंट्स को सॉरी एक वोमेन को रिकरेंट ब्लीडिंग हो रहा है तो उसको नर्स का एक्शन क्या होगा? प्रिपेयर पाप स्मीयर, पाप स्मीयर के लिए टेस्ट भेजेगा। ओके, एक patient is shifted in operation theatre, anaesthetic instruct to place the ECG monitoring and a three lead available, and what will you do? Observe with lead 2. Okay, next effects of vasodilator include hypotension. Then osmolarity of normal saline is 150 per milliequivalent per liter, and unconscious patients brought by the relatives, uh, your pride should be remove secretion and clean airway. And the drug used to prevent aspiration and decrease secretion is atropine. Okay, ये था फर्स्ट पार्ट। एंड सेकंड पार्ट में हम 51 से डिस्कस करेंगे।